Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Pragati. जैसा कि आप लोग जानते हैं गणेश चतुर्थी आ रही है, तो उसी से रिलेटेड आज मैं आपके साथ कुछ शेयर करने वाली हूं। मैं आज आपको दो चीज़ों के बारे में बताऊंगी, वो दोनों मल्टीपर्पज़ हैं, उसको आप कई festivals में यूज़ कर सकते हैं। आज मैंने आपके साथ शेयर किया है एक कैंडल स्टैंड, या फिर आप उसको कह सकते हैं diya stand, और गणेश चतुर्थी के लिए पीछे का बैकग्राउंड। उसको आप मल्टी तरीके से यूज़ कर सकते हैं, diwali पे भी यूज़ कर सकते हैं, गणेश चतुर्थी पे भी, कोई भी फेस्टिवल में आप बैकग्राउंड के तौर पे उसको यूज़ कर सकते हैं। और जो मैंने आपके लिए एक diya stand बनाया है उसमें भी मैंने कुछ भी फिक्स नहीं करा है, आप मल्टी तरीके से उसको भी यूज़ कर सकते हैं, diwali पे भी और गणेश चतुर्थी पे भी। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
फर्स्ट हम बना रहे हैं यहाँ पर diya stand. इसके लिए मैंने लिया है कार्डबोर्ड और ये जो रोल्स आप देख रहे हैं ये मैंने फॉयल पेपर के रोल्स लिए हैं। इन इनको मैंने ऑलरेडी कट कर लिया था क्योंकि इनको काटने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती। तो इसको मैंने साइज़ के अकॉर्डिंग कट कर लिया है जिस टाइप से मुझे ये स्टैंड बनाना है। आप चाहें तो और किसी साइज़ में भी इसको कट कर सकते हैं जैसा आप बनाना चाहें। इसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ ये मर्जेंटा कलर का फैब्रिक कलर। फैब्रिक कलर अगर आपके पास नहीं है तो आप वाटर कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं फैब्रिक कलर इसलिए ले रही हूँ क्योंकि इनमें थोड़ा अच्छा सा शाइनिंग होती है। आप वाटर कलर भी यूज़ कर सकते हैं। इस पूरे स्टैंड को बनाने के लिए मैं यहाँ पर फेविकॉल का यूज़ करने वाली हूँ क्योंकि हर किसी के पास ग्लू गन अवेलेबल नहीं होती है। लास्ट में मैं एक जगह ग्लू गन का यूज़ करूँगी, तो उसकी जगह पे आप फेविबॉन्ड या फेविक्विक का यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास फेविबॉन्ड या फेविक्विक ख़त्म हो चुका था इसलिए मैंने ग्लू गन का यूज़ किया है, क्योंकि उसको चिपकाने के लिए आपको फेविबॉन्ड या फेविक्विक ही चाहिए होगा। तो नीचे के बेस में मैंने मर्जेंटा कलर कर लिया है। उसके बाद जो ये रोल्स हैं इनमें भी सब में हम मर्जेंटा कलर को कर लेंगे और उनको ड्राई होने के लिए रख देंगे। बाकी का जो प्रोसेस हम करेंगे पूरा अच्छे से जब ये पेंट हमारा ड्राई हो जाएगा उसके बाद ही हम उसको बनाएंगे। जब तक ये पेंट का प्रोसेस कंप्लीट हो रहा है तब तक मैं आपको बता देती हूँ, आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक और इंस्टाग्राम के लिंक मैंने आपको अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। तो देखिए हमारा ये जो नीचे का बेस है इसका पेंट बिल्कुल ड्राई हो चुका है। अब मैं यहाँ पर कलरफुल टेप का यूज़ कर रही हूँ। मैं यहाँ पर गोल्डन और ये सिल्वर कलर में टेप है इसका यूज़ कर रही हूँ। आप कोई किसी भी कलर की कलरफुल टेप का यूज़ कर सकते हैं। जब टेप का कलर आप सिलेक्ट करें तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि बैकग्राउंड में वो हाईलाइट हो। नीचे के बेस को हम इस गोल्डन कलर की टेप से चारों साइड से सिक्योर कर लेंगे। टेप की जगह पर आप यहाँ पर गोल्डन कलर की लेस का यूज़ भी कर सकते हैं, वो भी काफ़ी अच्छी लगेगी। और जो नीचे के बेस में मैंने यहाँ पर मर्जेंटा कलर करा है, अगर आप कलर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो किसी कपड़े से इस नीचे के बेस को भी कवर कर सकते हैं और चारों साइड लेस भी लगा सकते हैं। तो देखिए नीचे का बेस अब हमारा रेडी हो चुका है। अब इन रोल्स को भी रेडी कर लेते हैं। रोल्स के लिए मैं यहाँ पर इससे जो मेरे रोल्स हैं इसको ऊपर लगाने के लिए इससे थोड़े बड़े साइज़ का सर्कल कट करूँगी। इसके लिए आप कोई भी ढक्कन या आपके घर में जो भी अवेलेबल हो उसका यूज़ कर सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा जो हमने रोल्स लिए हैं उससे थोड़ा सा बड़ा साइज़ का होना चाहिए।
ये जो ऊपर मैं इन, इनमें कवर लगा रही हूँ वो इसलिए लगा रही हूँ, जब इसके ऊपर हम दियों को रखेंगे तो उनको हम आसानी से उन पर रख सकते हैं। एक सर्कल को कट करने के बाद उसी की हेल्प से मैं सारे सर्कल को ड्रॉ कर लूँगी और सीज़र की हेल्प से बाकी सारे सर्कल को भी कट करके रेडी कर लूँगी। इन सभी सर्कल्स को कट करने के बाद सेम उसी कलर का पेंट हम सर्कल्स के ऊपर भी कर देंगे ताकि वो दिखने में इक्वल लगे। उससे पहले इन सभी सर्कल को हम एक एक करके रोल्स के ऊपर लगा लेंगे। इसको हम फेविकॉल की हेल्प से इसके ऊपर चिपका देंगे और ड्राई होने के लिए रख देंगे। ड्राई होने के बाद ही हम इनमें सेम कलर का पेंट कर देंगे। अगर मेरा ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल लगे तो share कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में। तो इसी तरीके से सारे रोल्स को बनाकर रेडी कर लेंगे। सेम जैसे मैंने आपको बेस के लिए बताया था, अगर आप इस पर पेंट नहीं करना चाहते हैं, रोल्स को भी आप किसी कपड़े से कवर कर सकते हैं या फिर आपके पास कलरफुल पेपर हो तो उनसे भी आप इन रोल्स को रैप कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है आप पेंट करें। पेंट कंप्लीट करने के बाद फिर से मैं एक गोल्डन कलर की टेप का यूज़ करूँगी जो मैंने बेस के लिए यूज़ की है। सारे रोल्स के नीचे के हिस्से को हम सेम उसी गोल्डन कलर की टेप से कवर कर लेंगे तो थोड़ा देखने में डेकोरेटिव लगेगा। यहाँ पर भी अगर आप टेप यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप किसी भी कलर की लेस का यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें जैसे मैं टेप लगा रही हूँ सेम उसी पैटर्न में लेस लगा सकते हैं। इसमें मैं टेप का यूज़ इसलिए बता रही हूँ, इससे पहले मैंने कृष्ण जी के लिए एक झूला बनाया था, उसको मैंने सेम इसी पैटर्न में लेस लगाकर बनाना बताया था। अगर आप वो वीडियो भी देखना चाहते हैं उसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूँगी। उस तरीके से भी आप इन रोल्स को बनाकर रेडी कर सकते हैं। एक रोल का मेज़रमेंट करने के बाद सेम उसी साइज़ की बाकी लेस को भी हम कट करके रख लेंगे, जिससे कि लगाना ईजी हो जाएगा। फिर मैं यहाँ पर ग्लू गन का यूज़ कर रही हूँ। इसको आप ग्लू गन अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसको फेविक्विक या फेविबॉन्ड से भी चिपका सकते हैं। इस पर आप फेविकॉल का यूज़ ना यूज़ ना करें तो अच्छा है, क्योंकि फेविकॉल से ये लेस अच्छे से नहीं लगेगी, बार बार निकलेगी। इसी तरीके से बाकी सब जगह पे भी हम इसको लेस से कवर कर देंगे। तो देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं देखने में। इसका फाइनल लुक मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगी, तो मेरे वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। जो चार बड़े साइज़ के रोल हैं उनमें मैं ऊपर ग्रीन कलर के टेप का यूज़ करूंगी और जो छोटे साइज़ के हैं उनमें मैं सिंगल एक ही गोल्डन कलर की टेप का यूज़ कर रही हूं, क्योंकि उनमें डबल टेप लगाने के बाद वो ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लग रहे हैं। इसके बाद बाकी जो चार रोल हैं उनमें हम ग्रीन कलर की टेप को कट करके इसी तरीके से सेम पैटर्न में लगा लेंगे।
अब हम इन सारे रोल्स को बेस में फिक्स कर लेंगे। एक पॉइंट है जो मैं आपको बताना भूल गई थी, मैं बता देती हूँ। मजंटा कलर का मैंने सब में डबल कोट किया है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर गणपति का स्टैचू लगा के दिखा रही हूँ, ये देखने में कुछ ऐसा लगेगा। उसके बाद मुझे थोड़ा सा इनकम्प्लीट लगा था तो मैंने ये एक सोप की डब्बी है उसको लिया है, उसको मैंने ग्रीन कलर के पेपर से कवर कर रही हूँ।
उसके बाद मेरे पास एक ये लेस है, इस लेस से हम डब्बी के साइड को कवर कर देंगे। इसको मैंने आसन के तौर पे बनाया है और इसको भी मैं फिक्स नहीं करूँगी, इसको भी हम अलग-अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए मैंने जो ये स्टैंड बनाया है ये काफ़ी मजबूत है, मैं आपको दिखाती हूँ। इसमें आप दियों को आराम से रख सकते हैं। तो देखिए हमारे स्टैंड का फाइनल लुक कैसा लग रहा है। स्टैंड के साइड में मैं अभी आपको दो बॉटल्स लगा के दिखाऊंगी, उन बॉटल्स को मैंने कैसे बनाया है इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चेक कर सकते हैं।
सेकंड हम बना रहे हैं गणपति जी के लिए बैकग्राउंड। इस बैकग्राउंड decoration को आप मल्टीपर्पज़ तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है एक ये पेपर कलरफुल, इसमें आप कोई भी कलर ले सकते हैं। मैंने ये पर्पल कलर का, लाइट पर्पल कलर का लिया है। इसको मैंने पेपर कटर की हेल्प से टू पार्ट में डिवाइड कर लिया है। इसके बाद मैं यहाँ पर ये रेड एंड सिल्वर कलर की टेप ले रही हूँ। ये टेप आपको ईजिली स्टेशनरी शॉप में अवेलेबल हो जाएगी। ये पेपर के दोनों साइड में इन टेप को लगाऊंगी, पूरा कवर नहीं करेंगे, सिर्फ स्टार्टिंग में और एंड में इस टेप को हम लगाएंगे। दोनों पेपर पर इसी तरीके से हम टेप को लगा लेंगे। टेप को लगाने के बाद उसके बाद हम इस पेपर को चार स्टाइल में फ़ोल्ड करेंगे। फोल्ड मैं इसलिए कर रही हूँ जिससे कि इसमें निशान बन जाते हैं। तो देखिए हमारा ये ऐसे बनकर रेडी हो चुका है। इसके दोनों साइड के जो दोनों को हम आपस में फेविकॉल की हेल्प से जॉइंट कर लेंगे और फेविकॉल लगाने के बाद हम इस पर कुछ हैवी वेट रखे इसको अच्छे से फिक्स होने के लिए रख देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर बैकग्राउंड बनाएंगे। बैकग्राउंड के लिए मैं यहाँ पर इसको एक कार्डबोर्ड ले रही हूँ। इसको हम हेयर बैंड की शेप में कट करेंगे, जैसे बच्चों का हेयर बैंड होता है उसी शेप में इसको कट करेंगे। आप चाहें तो कोई और शेप भी ले सकते हैं या इसको स्क्वायर शेप में भी रख सकते हैं।
कटिंग का प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद मैं आपको इसको तीन चार तरीके से डेकोरेट करना बताऊंगी। आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से डेकोरेट कर सकते हैं। मैं आपको आइडिया दूंगी, आप उसके अकॉर्डिंग इसको डेकोरेट कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं जैसे मैंने डेकोरेट किया है आप भी वैसे ही करें। अच्छे से फिनिशिंग देने के बाद जो हमने यहाँ पर ये पैटर्न बनाया था इसको हम इसमें पेस्ट कर देंगे फेविकॉल की हेल्प से, क्योंकि ये कार्डबोर्ड और कागज़ का बना है तो फेविकॉल से अच्छे से चिपक जाएगा। तो देखिए हमारा ये अच्छे से हमने इसको इसमें स्टिक कर लिया है। उसके बाद जैसे कि मैं आपको दिखा रही हूँ, आप यहाँ पर इस तरह की कोई चौड़ी लेस है आपके पास या कोई टेप आती है मल्टी कलर की, उसको भी यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आप यहाँ पर ये इस आर्टिफिशियल फ्लावर आते हैं इस कलर के, वो भी लगा सकते हैं, बट मैं इनका यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं सिर्फ जस्ट एग्जाम्पल के लिए आपको दिखा रही हूँ। मैं यहाँ पर ये आर्टिफिशियल फ्लावर हैं येलो कलर के, ये गेंदे के फूल के जैसे दिखते हैं। इन फूलों को यूज़ करके मैं इस बैकग्राउंड को बनाने वाली हूँ। नीचे के हिस्से में अच्छे से फेविकॉल लगाने के बाद ये प्लास्टिक के फ्लावर हैं तो फेविकॉल से ईजीली से ईजीली चिपक जाएंगे। तो उसके बाद मैं इन फ्लावर्स को इसमें लगा लूँगी। ये पूरा कार्डबोर्ड हमारा फ्लावर से कवर हो जाएगा, इसलिए नीचे के बेस में मैंने कोई कलर नहीं किया है। अगर आप ऐसा कुछ डिज़ाइन बना रहे हैं जिससे नीचे की बेस, नीचे का बेस आपका थोड़ा सा दिखाई देगा, तो उसमें आप पहले पहले किसी कलर का पेंट कर सकते हैं या फिर उसे किसी डेकोरेटिव पेपर से डेकोरेट कर सकते हैं या फिर आप किसी कपड़े से भी कवर कर सकते हैं। ये देखिए मैं आपको ये फ्लावर्स लगा के दिखा रही हूँ। इससे ये पूरा बेस नीचे का जो है वो कवर हो जाएगा। इस तरीके से मैं सारे ये येलो कलर के फ्लावर इसमें फेविकॉल की हेल्प से चिपका लूँगी। मेरे पास ये जिगजैग डिज़ाइन की सीज़र है। ये सीज़र आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगी। इस सीज़र से मैंने ये ग्रीन कलर की लीव्स को कट किया है। ये सिंपल ग्रीन कलर के पेपर से मैंने लीव्स को बनाया है। लीव्स को हम फेविकॉल की हेल्प से इसमें चिपका लेंगे। उसके बाद ऊपर के एरिया को भी हम येलो कलर के फ्लावर से ही कवर करेंगे। फ्लावर को लगाने के बाद मुझे थोड़ा सा इनकम्प्लीट लगा था, तो मेरे पास रेड कलर के स्टोन्स तो नहीं थे, मेरे पास ये रेड कलर के बटन थे, तो ये फ्लावर में मैं ऊपर फेविकॉल लगा के इनको स्टिक कर दूँगी। देखने पर ये बिल्कुल नहीं लगेगा कि आपने स्टोन की जगह पर यहाँ पर बटन का यूज़ किया है और ये काफ़ी अच्छे भी लग रहे हैं। क्योंकि यहाँ पर हमने रेड कलर के यूज़ किया है तो ये रेड फ्लावर में रेड कलर का ये टच काफ़ी अच्छा लग रहा है। उसके बाद देखने के बाद ये मुझे फिर भी थोड़ा सा इनकम्प्लीट लग रहा था, तो मैंने कुछ ग्रीन कलर की लीव्स को कट करके ऊपर के एरिया में जो फ्लावर लगाए हैं उसमें भी मैंने इनको पेस्ट कर दिया है।
जिस आइडिया के लिए मैंने आपको थोड़ा सा डेकोरेट करके दिखाया है, तो आप देखिए इसका फाइनल लुक।
इस वीडियो में जो आप वाटर कैंडल देख रहे हैं, जो मैंने डेकोरेशन के लिए यूज़ करी है, उसको मैंने इससे पहले वाली वीडियो में बताया था, उसको, उस कैंडल्स को कैसे बनाते हैं। अगर आप देखना चाहते हैं वो कैंडल्स मैंने कैसे बनाई हैं तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप जाके वहाँ से चेक कर सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, share कीजिएगा। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे मेरे आगे आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। मेरे चैनल पर आप किस टाइप की वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप कमेंट करते हैं तो थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। इसी तरह की और अच्छी अच्छी वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहूँगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.